नमस्कार दोस्तों, मेरे इस YouTube मंच पर आपका स्वागत है। आज हम आ गए हैं nangli tirath के सत्संग भवन में, जो कि दोस्तों काफ़ी बड़े एरिया में फैला हुआ है। अगर आप पूरी वीडियो को देखना चाहते हैं, इस सत्संग भवन के दर्शन करना चाहते हैं, तो आपको मेरे वीडियो पे बना रहना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, अपने इस वीडियो को कवर करते हैं।
इस सत्संग भवन का उद्घाटन 12 अप्रैल सन 2000 में किया गया और ये सत्संग भवन बहुत ही ज़्यादा विशाल है और कई एकड़ में फैला हुआ है। इस सत्संग भवन की जो कैपेसिटी है वो 15,000 लोगों की है। एक साथ 15,000 लोग इस सत्संग भवन में अंदर एंटर कर सकते हैं, बैठ सकते हैं और आराम से भाषण सुन सकते हैं या प्रवचन सुन सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना विशाल ये सत्संग भवन है कि मोबाइल भी इसको कवर नहीं कर पा रहा है। इतना बड़ा ये हॉल है कि मैं आपको बता नहीं सकता। साथ ही साथ जो इसमें लेंटर डाला गया है, कम से कम 30 से 40 फीट के आसपास इसमें लेंटर डाला गया है। ये आप दरवाज़ा देख सकते हैं कितना विशाल इसका गेट है। ये दोस्तों साइड गेट है और जहाँ पर स्वामी जी महाराज प्रवचन करते हैं वो एरिया भी आप देख सकते हैं कितना विशाल है। और इस पूरे के पूरे एरिया में सफ़ेद कलर का मार्बल लगाया गया है और जहाँ से स्वामी जी महाराज प्रवचन करते हैं उस एरिए को दोस्तों पूरी तरह सफ़ेद मार्बल से बनाया गया है और उसके ऊपर एक गुम्बद भी बनाया गया है। साथ ही 3 एंट्रेंस गेट बनाए गए हैं और जो ये सामने आप एंट्रेंस गेट देख रहे हो ये सबसे विशाल एंट्रेंस गेट है। ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और बहुत बड़े दरवाजे इसमें लगाए गए हैं। किसी भी तरह का सफोकेशन ना हो इसके लिए बहुत बड़े बड़े गुम्बदों को बनाया गया है। और आप देख सकते हैं रोशनी के पूरी तरह से इसमें ख्याल रखा गया है और बहुत सारी खिड़कियां सत्संग भवन में लगाई गई हैं। इस प्रकार हमें लगता है यह हमारे देश का सबसे बड़ा सत्संग भवन होगा, क्योंकि इतना विशाल लेंटर हमने आज तक नहीं देखा है और इतना बड़ा आसन भी हमने आज तक नहीं देखा है। आप देख सकते हैं गुम्बद पे कितना प्यारी डिज़ाइनिंग की गई है, कितना ज़बरदस्त तरीके से इस प्रवचन के मंच को पत्थरों से बनाया गया है और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव ये लग रहा है। साथ ही साथ इस हॉल के अंदर बहुत सारे पंखे भी लगाए गए हैं ताकि जब भक्तगण स्वामी जी महाराज के प्रवचन को सुने तो उनको किसी भी तरह का कोई भी तकलीफ़ ना हो और वो आराम से गुरुवाणी को सुन पाएँ और उस गुरुवाणी को अपने जीवन में आत्मसात कर पाएँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ सफाई का भी विशेष तौर पर ध्यान रखा गया है। अब हम दोस्तों बाहर से आपको इस सत्संग भवन के दर्शन करवाएंगे और आप खुद देखेंगे कि हमारे स्वामी जी महाराज को कितनी बड़ी विरासत आज भक्तजनों द्वारा दान दिए गए पैसों के साथ बना दी गई है। और आज हमारा ये आश्रम बहुत विशाल क्षेत्र को घेरे हुए है। कम से कम यहीं पर जो nangli tirath है 1500 बीघे ज़मीन के आसपास ज़मीन आश्रम के नाम है। अब आप देख सकते हैं, हम आपको इस आश्रम को बाहर से घुमाएंगे। कितना प्यारा इसमें बाग बनाया गया है, कितना प्यारा इसमें आप देख सकते हैं थमलों के माध्यम से और बहुत ही अच्छी पॉलिश के माध्यम से गेटों को सजाया गया है, रंग रोगन किया गया है और बहुत ही प्यारा, बहुत ही अट्रैक्टिव इसका एक एक डिज़ाइन बनाया गया है। और इसका जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है वो इतना ज़्यादा शानदार है कि बाहर से ये किसी बहुत विशालकाय कोठी की आकृति की तरह प्रतीत होता है। साथ ही इसके अंदर बनाया गया बाग भी बहुत ही ज़्यादा शानदार दिखता है, जो मन को बहुत ज़्यादा शांत कर देता है। अब आप देख ही सकते हैं किस प्रकार इस चारों तरफ बड़े बड़े प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर पौधों को, वृक्षों को और घास की क्यारियों को बनाया गया है। इतना विशाल गार्डन होने के बावजूद, वो इतना विशाल इसका फर्श होने के बावजूद यहाँ पर हमें गंदगी का छोटा सा भी हिस्सा देखने को नहीं मिलता है। अब हम इस विशालकाय सत्संग भवन के दर्शन आप थोड़ा से दूर से करेंगे और खुद समझिए ये जो सत्संग भवन है कितना विशाल है। ये आप देख सकते हैं कितने प्यारे प्यारे इसमें गुम्बद दिख रहे हैं और एक चोटी नुमा आकृति दिख रही है। ये जो गुम्बद हैं, हॉल के अंदर जो गुम्बद बनाए गए हैं, जो गोल गोल हॉल के अंदर से दिखाई देते हैं, ये वही गुम्बद हैं। और जो विशालकाय चोटी दिखाई देती है वो मंदिर की चोटी है। अब आप देख सकते हैं इसकी बाउंड्री को कितना शानदार तरीके से कवर किया गया है और ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखती हैं। साथ ही साथ इसमें हर एक कोने को, हर एक डिज़ाइन को बहुत ही कारीगरी के साथ बनाया गया है, जिस कारण ये बहुत ही ज़्यादा शानदार प्रतीत होता है। ये आप देख सकते हैं ये सत्संग भवन का मेन एंट्रेंस है और ये डोर इतना बड़ा है कि इस डोर को कवर करने के लिए मुझे काफ़ी दूर जाना पड़ा। इस प्रकार आप देख सकते हैं कितने विशालकाय क्षेत्र में इस आश्रम को बनाया गया है और अपने भक्तजनों के लिए बहुत अच्छे से इस सत्संग भवन को चारों तरफ से सजाया भी गया है। ये आप मेन एंट्रेंस देख सकते हैं, कितना प्यारा प्रतीत हो रहा है, कितना शानदार इसका डिज़ाइन है जो कि मन को मोह लेता है और हमें मंत्रमुग्ध कर देता है। अब आगे की वीडियो हम म्यूज़िक के माध्यम से कवर करेंगे।
दोस्तों, इस तरह हमने चारों तरफ से आपको इस सत्संग भवन के दर्शन करवा दिए हैं। अंदर से भी हमने आपको इसके दर्शन करवा दिए हैं। ये यहाँ के देखरेख करने वाले गुरुजी हैं, जिनके माध्यम से हमने इसके दर्शन आपको करवाए। बहुत ही अच्छे ये व्यक्ति हैं जिन्होंने हमें बहुत ही ज़्यादा तसल्ली से इस सत्संग भवन के दर्शन करने दिए और हम आपके पास इतनी शानदार वीडियो ला पाए। अगर मेरा ये वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो और अगर आप स्वामी स्वरूपानंद जी महाराज के सच्चे भक्त हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस प्रकार के धार्मिक वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने इस वीडियो को विराम देता हूँ। अगर आप nangli tirath से जुड़े अन्य वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स पर क्लिक कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के अंत में दिए गए लिंक्स पे भी क्लिक करके आप nangli tirath से जुड़े अन्य वीडियोस को देख सकते हैं।